श्री यमुना मैया की जय। आज से साढ़े पाँच हज़ार वर्ष पूर्व यहाँ परिपूर्णतमावतार ठाकुर जी श्री कन्हैया जी ने जन्म लिया था। उस समय वृंदावन की छड़ी बड़ी छवि बड़ी पवित्र थी। गोकुल में कुछ उत्पात हुआ तो उस उत्पात के कारण नंद बाबा ने गाय और ग्वाल वालों के लिए उपयुक्त स्थान ढूँढने के लिए अपने वृद्ध गोपों को भेजा। तो ब्रजमंडल में घूमे, जब तो जमुना जी के किनारे किनारे बड़े सुंदर सुंदर वृक्षावलियों से भरा वृंदावन देखा उन्होंने। तो नंद बाबा को जाकर के कह दिया कि वृंदावन बहुत अच्छी जगह है जहाँ गाय और ग्वाल बाल सुखी रह सकते हैं। तो वहाँ पेड़ पौधों का बड़ा सुंदर वर्णन है। भगवान श्री कृष्ण आगे जाकर के अपने श्रीमुख से वृंदावन के वृक्षों की महिमा का वर्णन करते हुए कहते हैं कि वृंदावन की, वृंदावन के वृक्षों की जो महिमा है उसको देख करके उस वृक्ष बनने के लिए प्रिया श्री साक्षात lakshmi जी भी वृंदावन के वृक्ष बनना चाहती है। उसको, उसको देख करके ईर्ष्या होती है lakshmi जी को भी। तो ऐसा श्री वृंदावन धाम जब तक ठाकुर जी रहे तब तक तो बहुत अच्छा, बहुत सुंदर था, साक्षात lakshmi जी निवास करती थी। धीरे धीरे आगे आकर के फिर बड़े बड़े आचार्य हुए। श्री प्रबोधान, प्रबोधानंद सरस्वती पाद श्री गौड़ीय संप्रदाय के संत हुए हैं। उन्होंने अपने ग्रंथ में वृंदावन महिमामृत नाम के ग्रंथ में लिखा हुआ है, रातः तिष्ठ तले तले बिटपिनाम ग्रामेषु भिक्षामट स्वच्छंदाम पिमयामुना जलमलम चिराणी कंथाम कुरु श्री राधा मुरलीधरो भज सखे वृंदावनम मातेजा। वृंदावन की महिमा का वर्णन करते हुए कहा है कि हे भाई, वृंदावन में जाओ, पेड़ के नीचे रहो, जमुना जी का स्वच्छ जल पान करो और श्री राधा मुरलीधर का भजन करो। पर अब आकर के न तो पेड़ पौधे बचे, न तो जमुना जी का जल ही शुद्ध रहा। अब ठाकुर जी की कृपा से कुछ लोग ऐसे हैं जो पुत्र के समान हैं, एक होते हैं कुपुत्र के समान। तो यमुना को हम सारी नदियों को अपने सनातन धर्म में माँ कहते हैं। जैसे यमुना मैया, पृथ्वी मैया, पृथ्वी को भी माँ कहा जाता है। तो कुछ तो माँ के बेटे पैदा हो रहे हैं जो कि इनकी सहायता करने वाले हैं, कुछ कुपुत्र पैदा होते हैं जो इसका विरोध करते हैं। तो एक बंसल जी, प्रदीप बंसल, हमने अभी नाम सुना, बहुत अच्छा लगा। उन्होंने अपना नाम सार्थक कर दिया कि वन लगा करके वृंदावन की छवि को पुनरुद्धार कर रहे हैं।
तो बहुत अच्छी बात है, यहाँ आकर के बहुत अच्छा लगा। यहाँ वृन्दावन तो वन का नाम है, अब यहाँ महल ही महल बनाए जा रहे हैं। कुछ ऐसे सुपुत्र हैं जो वृंदावन की छवि को बरकरार रखना चाहते हैं। ऐसे प्रदीप प्रदीप बंसल जी को नमन करते हैं और उनके सहायता, उनकी सहायता करने वाले जितने भी लोग हैं, जो भी उन मिशन में लगने वाले हैं, उन सभी का जो कार्य है बड़ी, बड़ा प्रशंसनीय है। ऐसा सभी को करना चाहिए। वृंदावन धाम की छवि को वैसे ही रखने के लिए आधुनिक जगत में लोग आधुनिकता को बढ़ावा दे रहे हैं और ये जो है वन को बना रहे हैं। वन को बनाने में जो भी जैसा भी सहयोग।